जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आपका दोस्त पुष्पेंद्र सिंह फ्रॉम pariksha drishti, परीक्षाओं पर पैनी नजर। तो जल्दी से आप सभी लोग लाइव आ जाएं। और आज जो कि आप लोग मेरे पास मैसेज कर रहे थे, कुछ लोगों का कॉल भी आया कि सर जो विधानसभा का एग्जाम है, जो सचिवालय से वैकेंसी निकली है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी नहीं निकली है, सिर्फ 87 है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण पद कौन से हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि इसमें पद जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो सिर्फ और सिर्फ तीन ही पद हैं। एक तो आपका RO है, दूसरा आपका ARO है और तीसरा आपका स्टेनो है। बाकी की बात की जाए तो किसी में एक पद है तो किसी में दो पद हैं, जो कि आपके काम का नहीं है। और लास्ट में यदि आप सिक्योरिटी वाले की बात करें, सिक्योरिटी असिस्टेंट की, तो उसमें केवल रिटायर्ड पर्सन मांगे हुए हैं। तो आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ इन तीन ही वैकेंसी बची हुई हैं, ठीक है ना, इस पे आपको काम करना है। अब आज की वीडियो में आपको बताने क्या वाला हूं, उत्तर प्रदेश विधानसभा से जितनी वैकेंसी निकली है उसमें जो आपके एग्जाम होने वाले हैं, आपने देखा होगा कि अभिषेक सर ने आपको बताया था कि उसमें दो एग्जाम होंगे, पहले प्री होगा और यदि आप प्री में क्वालिफाई कर देते हैं तब आपको मेंस के लिए बुलाया जाएगा। तो मैं आज आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ प्री पर बात करने वाला हूं कि आखिर प्री का सिलेबस कैसे होगा, उसकी आपको तैयारी कैसे करनी है, आखिर आपको तैयारी कैसे करनी है, कैसे करें तैयारी सिलेक्शन की, जिससे कि आपका सिलेक्शन हो जाए वो भी कम समय में और कम मेहनत में, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप लोगों के लिए pariksha drishti ने फ्री बैच लॉन्च किया है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है ना, कोई आपको फीस नहीं देनी। यहाँ पे आपको फ्री बैच लॉन्च किया जा रहा है जिसका Registration Open हो चुका है। अब रजिस्ट्रेशन आपको कराना कैसे है, तो आपको यहाँ पे Whatsapp नंबर दिख रहे होंगे, वैसे हो सकता है आपके पास Whatsapp नंबर हो भी, seven eight double four double nine seven triple six nine, second number nine three six nine four seven zero zero and one zero. तो अब हम बात कर लेते हैं कि प्री एग्जाम में आखिर होना क्या है, ठीक है ना। जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो आपका एग्जाम होना है उस एग्जाम में क्या होना है, एग्जाम में आपके दो पार्ट हैं। कितने? दो पार्ट हैं। जो आपका पहला पार्ट है उस पहले पार्ट में आपका क्या होगा, पहला पार्ट में आपका प्री का एग्जाम होगा और दूसरे पार्ट में आपका मेंस का एग्जाम होगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जितनी भी पोस्ट निकली है उन सभी के लिए, कोई भी पोस्ट हो, उन सभी के लिए प्री एग्जाम सभी के लिए सेम है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। यानी जब तक आप प्री एग्जाम क्वालिफाई नहीं करोगे तब तक आप मेंस में नहीं पहुंचोगे, और जब आप मेंस में पहुंचोगे तो मेंस के लिए सभी पोस्ट के लिए जितनी आपकी पोस्ट निकली है, ठीक है ना, जितनी भी आपकी पोस्ट है उन सभी के पोस्ट का सिलेबस भी अलग-अलग है, ठीक है ना। यदि आप RO की तैयारी कर रहे हैं तो अलग होगा, ARO के लिए अलग होगा, स्टेनो के लिए अलग होगा।
ठीक है ना, सिक्योरिटी इंचार्ज के लिए अलग होगा, लाइब्रेरी के लिए अलग होगा, सबके लिए अलग अलग सिलेबस है। फिर तो हमें सबसे पहले यहां पे आज बात करनी है कि प्री के बारे में। तो प्री में आपके क्या आएगा, प्री में आपके 100 क्वेश्चंस आने हैं। कितने क्वेश्चन? 100 क्वेश्चन। और 100 क्वेश्चन के लिए मार्क्स भी आपको कितने मिलने हैं, 100 क्वेश्चन की के लिए मार्क्स भी आपको 100 मिलने हैं। और टाइम की बात कर ली जाए तो टाइम आपको कितना मिलना है, आपको टाइम इसके लिए 120 मिनट, यानी कि कितना हो गया, ये आपका हो गया 2 आवर्स। 2 आवर्स का ही टाइम आपको मिलने वाला है। अब बात आती है कि सर इन 100 क्वेश्चन में पूछा क्या क्या जाएगा, है ना, यदि यही नहीं पता तो हम भैया पढ़ेंगे क्या। तो ये देखिए कि आखिर इन 100 क्वेश्चन में आपको क्या क्या पूछा जाएगा। इन 100 क्वेश्चन में जो आपके 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं, इन 100 क्वेश्चंस को आप दो पार्टों में डिवाइड कर दिए, जैसा कि आयोग ने किया है। पहले पार्ट में इन्होंने 50 क्वेश्चन को रखा है, दूसरे पार्ट में भी इन्होंने 50 क्वेश्चन को रखा है। और पहले पार्ट में इन्होंने दिया है केवल और केवल जीएस, और दूसरे 50 में आपको दिया है क्या, हिंदी। तो एक बात तो अब बहुत अच्छे से आप समझ गए होंगे और खुश भी हो गए होंगे कि यार हिंदी में 50 क्वेश्चन आ रहे हैं, हाँ तो कंफर्म है कि भैया 45 प्लस तो मेरा जाना ही जाना है। अब बात आती है स्कोर की, तो ये प्री एग्जाम से उन्हीं का क्वालिफाई होगा जो लोग जीएस में स्कोर करेंगे। यदि आप जीएस में स्कोर नहीं कर पाएंगे तो समझ लीजिएगा कि आपका सिलेक्शन फिर प्री में नहीं होना है, ठीक है ना। तो अब हमें याद क्या रखना है, हमें यह याद रखना है कि यार जीएस में पूछेगा क्या और हिंदी में क्या पूछेगा। तो हिंदी में आपके केवल और केवल 5 चैप्टर आने हैं। लो अब तो और खुश हो गए होगे, क्यों? क्योंकि 5 ही चैप्टर पूछे जाने हैं। 5 चैप्टर 50 क्वेश्चन, यानी पर चैप्टर 10 क्वेश्चन। आपका सिलेक्शन यहां हिंदी में तो पक्का है। अब बचती है जीएस की बात। जीएस में आपको जो बांटा गया है इन्होंने वो 9 टॉपिक्स में डिवाइड किया है। कितने टॉपिक्स? 9 टॉपिक्स। अब वो 9 टॉपिक्स कौन से, वो मैं आपको एक्सप्लेन करके दिखाता हूं, ठीक है ना। 9 टॉपिक। देखिए पहला जो टॉपिक आपका आने वाला है वो पहला टॉपिक आयोग ने कहा है कि भैया हम सबसे पहले देंगे क्या, सामान्य विज्ञान देंगे। सामान्य विज्ञान की जनरल साइंस, ठीक है ना। जनरल साइंस में आपका क्या क्या आएगा, जनरल साइंस में आपका फिजिक्स होगा, आपका यहां केमिस्ट्री होगा, यहां पे आपका बायोलॉजी एंड बॉटनी होगा, ठीक है ना। इन तीन पार्ट में हो सकता है कि एक आध क्वेश्चन आ जाए आपके साइंस एंड टेक से, साइंस एंड टेक से एक आध क्वेश्चन आ जाए, वो भी करंट रिलेटेड आ जाएगा, बाकी कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। अब दूसरा टॉपिक इसमें क्या पूछा जाएगा, दूसरा टॉपिक आपका जीएस में आता है हिस्ट्री का, ठीक है ना, किसका, इतिहास का, यानी कि हिस्ट्री का आपका दूसरा टॉपिक होगा। हिस्ट्री में भैया पूरी पूरी आनी है, आपकी एंशिएंट भी आएगी, आपकी मेडुअल भी आएगी और आपकी मॉडर्न भी आएगी, ठीक है ना। उसके बाद हमारा तीसरा टॉपिक क्या है, तीसरे टॉपिक में इन्होंने कहा है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ठीक है ना। देखिए यहां मॉडर्न तो हिस्ट्री में शामिल है, लेकिन यहां पे इन्होंने अलग से दिया है एक टॉपिक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, यानी जितने भी अब तक के आंदोलन हुए हैं उन सभी आंदोलन से, यानी कि इससे क्वेश्चन अलग से भी बनेंगे, तो ये ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद हमारी आती है राज व्यवस्था, राज व्यवस्था यानी कि हमारी पॉलिटी, ठीक है ना, पूरी की पूरी इसमें हमारी पॉलिटी आ जाएगी। अब इसके बाद इसमें साथ में क्या दिया है, इसमें इन्होंने भारतीय कृषि को अलग से दे दिया है।
जो हमारी भारतीय कृषि का टॉपिक है उस भारतीय कृषि को भी इन्होंने अलग से दिया है। वैसे ज्योग्राफी के अंतर्गत आ जाती है, लेकिन इन्होंने क्या किया है, इसको बिल्कुल अलग से दे दिया है कि भाई भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार, इस टॉपिक से हम लोग अलग से प्रश्न पूछेंगे, ठीक है ना। वैसे आपके सिलेबस में क्या होता है कि ज्योग्राफी के अंदर ही आप एग्रीकल्चर को पढ़ लेते हैं, यहां पे इन्होंने अलग से दिया है। अब इसके बाद आपका सिक्स नंबर का टॉपिक क्या है, सिक्स नंबर के टॉपिक पे इन्होंने दिया हुआ है कि हम आपसे जनसंख्या के बारे में पूछेंगे, जनसंख्या के बारे में पूछ लेंगे यहां पे आपसे, और साथ में आपके नगरीकरण से संबंधित प्रश्न पूछ लेंगे, और इन्होंने इसी टॉपिक में कहा है कि हम आपसे पर्यावरण से संबंधित भी प्रश्न पूछ लेंगे, ठीक है ना। तो आपका भैया छठवां प्र-, अ, टॉपिक जो वो ऐसे कवर कर लिया इन्होंने। सातवें टॉपिक को इन्होंने दिया है ज्योग्राफी का, यानी भूगोल का। भूगोल में क्या पूछेंगे आपसे, इंडियन ज्योग्राफी भी पूछ लेंगे और आपसे वर्ल्ड ज्योग्राफी भी पूछ लेंगे, ठीक है ना। दोनों ज्योग्राफी आपकी यहां पे कवर हो जाएंगी। उसके बाद इन्होंने जो एट्थ टॉपिक दिया है, एट्थ टॉपिक में इन्होंने दिया है करंट अफेयर्स का। किसका? करंट अफेयर्स का, यानी समसामयिकी का, ठीक है ना। इस करंट अफेयर्स में आपसे इंटरनेशनल लेवल की भी करंट पूछेगा और आपसे नेशनल लेवल के भी करंट पूछ लेगा, ठीक है ना। उसके बाद आपका जो नाइन टॉपिक है, नाइन टॉपिक आपका इन्होंने दिया है रीजनिंग के लिए, ठीक है ना, रीजनिंग के लिए इन्होंने दिया हुआ है। अब तो भैया ये नौ टॉपिक इन्होंने डा-, बांटे हैं जिसमें पचास क्वेश्चन। अभी आपको पता है कि अभी हाल ही में एक एग्जाम हुआ था विधान परिषद का, और विधान परिषद ने भी सेम पैटर्न पे एग्जाम कराया था, ठीक है ना, कोई चेंजेस नहीं थी, बस पहले वो विधान परिषद की थी और अब विधानसभा से है। पेपर का पैटर्न सेम है, ठीक है ना, उनके इसका मतलब है कि क्वेश्चन देने का तरीका भी सेम होगा, सिलेबस भी सेम है। तो अभी अट्ठाईस नवंबर को एग्जाम हुआ था, तो उसके आधार पर यदि देखें कि भैया उस समय सबसे ज्यादा प्रश्न किससे पूछे गए थे, तो यहां पे यदि मैं बात करूं, देखो रीजनिंग पे, मैं यदि रीजनिंग की बात कर लूं तो रीजनिंग के केवल और केवल तब दो क्वेश्चन पूछे गए थे। यदि ये डिवाइडेशन आपको पता होगा तो आपको ये आसानी हो जाएगी भाई पचास क्वेश्चन में मुझे जीएस में किस पार्ट में ज्यादा फोकस करना है, क्योंकि दो क्वेश्चन रीजनिंग का तो, तो आप यही मान लो कि भाई दो से तीन क्वेश्चन आपका इस बार भी रीजनिंग का आ जाएगा। अब यदि हम करंट अफेयर की बात कर लें तो करंट अफेयर में टोटल बारह क्वेश्चन बने थे, इंटरनेशनल और नेशनल को मिला के इन्होंने बारह क्वेश्चन तो करंट से पूछ लिए थे, तो इसका मतलब करंट का पार्ट सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। अब आता है हमारा ज्योग्राफी का। ज्योग्राफी की बात की जाए और एग्रीकल्चर की बात की जाए, क्योंकि एक ही साथ आ जाता है, ठीक है ना, तो इन्होंने मिला के यहां पे लगभग लगभग कितने ग्यारह क्वेश्चन पूछ लिए थे, ठीक है ना। भूगोल से इन्होंने ग्यारह क्वेश्चन पूछ लिए थे। जनसंख्या नगरीकरण की बात की जाए, ठीक है ना, ये भूगोल और पर्यावरण भी इसी में मिक्स था, भूगोल, पर्यावरण और आपका एग्रीकल्चर, तीनों से मिला के ग्यारह क्वेश्चन थे। जनसंख्या और नगरीकरण की यदि मैं बात करूं तो जनसंख्या और नगरीकरण से आपके एक एक क्वेश्चन थे, यानी टोटल दो क्वेश्चन आपको यहां से मिल गए थे।
अब यदि मैं हिस्ट्री की बात करूं तो हिस्ट्री में कितने क्वेश्चन आए थे आपके? इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन दोनों की बात करूं, दोनों को मिला के पांच क्वेश्चन आए थे, ठीक है ना। तो यहां भी हमारी बात क्लियर हो गई। अब इसके बाद हम बात करते हैं यूपी स्पेशल की। इसमें यूपी स्पेशल कहीं से इन्होंने मेंशन नहीं किया है, लेकिन यूपी स्पेशल क्वेश्चन पूछे गए थे, तो हम यहां पे डाल दे रहे हैं कि भैया यूपी स्पेशल से जो क्वेश्चन पूछे थे ये दसवां टॉपिक हम डाल देते हैं, क्योंकि यूपी का एग्जाम है तो भैया बनता है कि यूपी से कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे हैं, तो दो क्वेश्चन उन्होंने यूपी स्पेशल के पूछे थे, ठीक है ना। इकोनॉमी की बात कर ली जाए, जहां पे आपका ये था आ, क्या बोलते हैं ये वाणिज्य व्यापार, तो यहां से भी आपका एक क्वेश्चन बन गया था, एक क्वेश्चन वाणिज्य और व्यापार से भी पूछ लिया था, ठीक है ना। साइंस की बात की जाए तो लगभग छह क्वेश्चन इन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इन तीनों से मिला के लगभग छह क्वेश्चन इन्होंने यहां से पूछ लिए थे, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका पेपर यानी देखा जाए तो बैलेंस पेपर था, किस कुछ ऐसा पार्ट नहीं था कि बहुत ज्यादा पूछ लिया जाए, लेकिन लेवल जो बात की जाए तो लेवल बहुत आसान था, ठीक है ना। बहुत डीपली में जाके नहीं पूछा था, क्योंकि प्री का मतलब है कि छांटना, यानी ये छांट देंगे आपको कि भैया जो आ, अच्छे स्टूडेंट हैं बस वही मेंस के लिए पहुंच पाए, हम हर किसी का मेंस नहीं कराएंगे, ठीक है ना। तो अब बात आती है हिंदी की कि आखिर 50 क्वेश्चन यहां पे हो गए, कोई टॉपिक छूटा तो नहीं? नहीं छूटा। चलो अब देखते हैं हम हिंदी में कि भैया हमें हिंदी में क्या-क्या पूछेंगे। हिंदी में आपके केवल और केवल कितने, 5 चैप्टर ही पूछने हैं, और हिंदी में वो 5 चैप्टर आखिर हैं कौन से, तो ये ध्यान से देख लीजिए कि भैया वो च-, 5 चैप्टर कौन से हैं, ठीक है ना। पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर, इसके बाद चौथा चैप्टर और ये आपका पांचवा चैप्टर। तो भैया पहला जो चैप्टर इन्होंने दिया था वो दिया है विलोम शब्द का। किसका? विलोम शब्द का। तो आपसे विलोम शब्द के क्वेश्चन पूछेंगे और वो भी कितने, 10 क्वेश्चन आपके विलोम शब्द से पूछेंगे, ठीक है ना। उसके बाद वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि की बात की जाए, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, तो वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि से भी ये कितने क्वेश्चन पूछेंगे, ये 10 क्वेश्चन पूछेंगे। और यदि हम इसके बाद बात करें तो ये तत्सम और तद्भव देंगे। क्या देंगे? तत्सम शब्द देंगे और आपसे तद्भव शब्द पूछेंगे, इससे भी ये 10 क्वेश्चन देंगे, ठीक है ना। इसके बाद पर्यायवाची की बात कर लें तो ये पर्यायवाची के भी प्रश्न पूछेंगे, पर्यायवाची शब्द के, और पर्यायवाची शब्द से भी ये 10 क्वेश्चन पूछेंगे। यानी हर चैप्टर से देखिए 10 क्वेश्चन है। लास्ट चैप्टर जो बचता है वो है आपका अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जैसे आप लोग इंग्लिश में वन वर्ड बोलते हैं, ठीक है ना, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। और इससे भी आपके कितने क्वेश्चन बनने हैं, इससे भी आपके 10 क्वेश्चन बनने हैं। यानी टोटल आपके कितने हो गए, 50 क्वेश्चन आपके यहां हो गए।
ये तो हो गया आपके प्री का पैटर्न। अब बात आती है कि आपको तैयारी कैसे करनी है, कैसे पढ़ना है, ठीक है ना, हम लोग आपको कैसे हेल्प करेंगे। तो जितनी भी आपकी क्लासेस चलेंगी, ध्यान दीजिएगा, जितनी भी आपकी क्लासेस चलेंगी उन क्लासेज में आपको कुछ नहीं पे करना है, वो आपको फ्री प्रोवाइड कराई जाएंगी, ठीक है ना। सारे सब, चाहे आपकी हिंदी की हो चाहे जीएस की हो, उसमें आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है, इधर उधर आपको भटकने, भटकने की आवश्यकता नहीं है। तो आपको पूरा का पूरा जितना सिलेबस है आपका, नौ टॉपिक आपके नौ, इस यूपी स्पेशल को लेकर दस टॉपिक हो रहे हैं, तो दस टॉपिक आपके जीएस के और पांच टॉपिक आपके हिंदी के। हिंदी आपको पता है मैं ही पढ़ा रहा हूं आपको, तो हिंदी पूरी मेरी जिम्मेदारी कि मैं आपको पांच चैप्टर कंप्लीट कराऊंगा। मैं इतनी गारंटी दे रहा हूं कि यदि मेरे अकॉर्डिंग बोलेंगे तो फिफ्टी, फिफ्टी में से फिफ्टी आप ले, लेके आएंगे, क्योंकि पिछला पेपर यदि आप मैच कराएंगे तो मेरी क्लास से आपका पूरा का पूरा पेपर फंसा हुआ है, एक क्वेश्चन बाहर नहीं गया। तो मैं इसकी कोशिश करूंगा कि भाई पेपर पूरा पूरा फंस जाए मेरे ही सिलेबस से, जितना मैं आपको पढ़ाऊं। क्लियर? अब बात आती है जीएस की बात कि जीएस में कैसे तैयारी करेंगे। तो जीएस के लिए आपको अभिषेक सर हैं, ठीक है ना, बाकी और जो फैकल्टी है वो आपको आ, क्लासेस देगी, तो इस तरह से आपका जीएस भी कंप्लीट हो जाएगा। करंट अफेयर्स की बात किया तो करंट अफेयर कुछ पोर्शन मैं करा दूंगा, कुछ लोग बाकी टीचर्स करा देंगे। तो यहां पे आपकी बात क्लियर है। अब जो बात आपकी फंसती है यहां पे आके, वो फंसती है किसकी? वो फंसती है आपकी टेस्ट सीरीज की, कि सर हम लोग प्रैक्टिस कैसे करेंगे, ठीक है ना, एग्जाम पैटर्न पे टेस्ट सीरीज की फंसती है। सर हम लोग नोट्स हमको चाहिए क्योंकि हमको क्लासेस के बाद रिवीजन भी करना है, और उसके बाद हमको पीडीएफ की प्रैक्टिस सीट भी चाहिए, ठीक है ना, पीडीएफ सीट भी चाहिए जिससे हम लोग हर चैप्टर को पढ़ने के बाद उसकी क्या कर सकें, प्रैक्टिस कर सकें। तो बेटा इसके लिए आपको थोड़ा सा नॉमिनल चार्ज देना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए अलग से वर्क करना, करना पड़ता है, ठीक है ना। कुछ टीम होती है वो वर्क करती है, साथ में आपके टाइपिस्ट हैं, तो इसके लिए आपको नॉमिनल चार्ज जो भी होगा वो आप जब इस पे Whatsapp करेंगे तो आपको वहां जानकारी दे दी जाएगी कितनी है, seven eight double four double nine seven triple six और आपका nine three six nine four seven zero zero one zero. इन दोनों नंबर पे जब आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लेंगे, ठीक है ना, फ्री क्लासेस के नाम से, तो आपको वहां पे ये सारी चीजें बता दी जाएंगी कि आपको टेस्ट सीरीज कितनी प्रोवाइड करेंगे, आपको नोट्स कैसे उपलब्ध होगा, आपको पीडीएफ सीट कैसे मिलेगी, ठीक है ना। इसके लिए एक चार्ज होगा, बाकी क्लासेज जो हैं आपकी वो टोटली फ्री चलनी है। हाँ, एक बात और याद रखिएगा, ठीक है ना, एक बात और याद रखिएगा आप, और वो बात क्या है, वो बात ये याद रखिएगा कि आपको ये जो क्लासेज मिलने वाली हैं, चाहे वो आपकी जीएस की मिले और चाहे आपकी हिंदी की मिले, ये आपको पब्लिक में नहीं, नहीं मिलेंगी, समझ रहे हैं, ये आपको पब्लिक क्लास में नहीं मिलेंगी। आपको कुछ क्लासेज एज अ डेमो तो मिल जाएंगी बाहर पब्लिक में, लेकिन बाकी क्लासेज आपको पब्लिक में नहीं मिलने वाली हैं। तो सबसे पहले आप मोबाइल उठाइए, ठीक है ना, नंबर सेव करिए, Whatsapp पे जाइए और तुरंत एक मैसेज भेजिए कि सर मुझे क्या करना है, मुझे विधानसभा की क्लासेज में ज्वाइन होना है, मेरा रजिस्ट्रेशन सर कर दीजिए। तो आपको एक छोटा सा फॉर्म दिया जाएगा, उस फॉर्म को आप फिल करेंगे और आप रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा, ठीक है ना। बाकी यदि कोई, आ, टेस्ट सीरीज है, नोट्स है या पीडीएफ सीट है, इनमें से आपको कुछ चाहिए होगा तो इसके लिए आपको नॉमिनल सा एक चार्ज होगा, वो आपको पे करना होगा, ठीक है ना। बाकी आपका यदि कोई डाउट है तो इन्हीं नंबर पर कॉल और Whatsapp करके आप मुझसे भी संपर्क कर सकते हैं, तो मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। मेंस के सिलेबस की बात रही तो मेंस का सिलेबस मैं आपको तभी बताऊंगा जब आप प्री क्वालिफाई कर लें, ठीक है ना, क्योंकि पहले तो हमारा टारगेट प्री होना चाहिए, यदि हमारा प्री ही क्वालिफाई नहीं हुआ तो मेंस में क्या करेंगे। तो इसीलिए मैंने सिर्फ और सिर्फ आज प्री की बात की है कि हमको प्री पे पहले ध्यान देना है। अच्छा, एक चीज और ध्यान दे लीजिए यहाँ पे कि हिंदी तो भैया 10 में से 10 बराबर है, लेकिन जीएस की यदि हम बात करें कि जीएस में सर हमें कौन से पोर्शन पे ज्यादा समय देना है, तो यहां पे आपको देख रहे होंगे, यहां पे मैंने जब आपको पीछे बताया है कि यहां पे देखो करंट अफेयर्स पे कितना 12 क्वेश्चन जा रहा है। तो हमें सबसे पहले करंट अफेयर फोकस करना है कि हमें जनवरी से लेके, ठीक है ना, कब से, जनवरी 2020 से लेके करंट अफेयर शुरू कर देनी है, ठीक है ना। क्योंकि जो आप लोगों ने, आ, देखा होगा अभी पैटर्न, या आपने नहीं देखा होगा तो मैं पे-, आ, पेपर सॉल्व करवा दूंगा उसका, कि करंट कहां कहां से पूछी गई है, किस किस मंथ से पूछी गई, किस टाइप से पूछी गई है, तो इस पे मैं एक अलग से वीडियो आपको बनवा दूंगा, ठीक है ना। तो 12 क्वेश्चन आपका यहां आ रहा है, ज्योग्राफी का देखो 11 क्वेश्चन आ रहा है, तो ये दो पार्ट कितना मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद देखा जाए तो साइंस के 6 क्वेश्चन है और आपके इतिहास से 5 क्वेश्चन है, तो इन पे आपको ज्यादा फोकस करना है, ठीक है ना, क्योंकि पॉलिटी के भी सिर्फ 2 क्वेश्चन आए थे, पॉलिटी में ज्यादा क्वेश्चन तो है नहीं है, पॉलिटी कितने थे आपके, राज व्यवस्था से भी 2 क्वेश्चन थे ओनली। तो यहां पे ज्यादा फोकस नहीं करना है, जिस पे ज्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं हमें उस पार्ट पे ज्यादा फोकस करना है और उसी पे हमें प्रैक्टिस कर लेनी है, ठीक है ना। बाकी आपके कोई डाउट हो तो आप Whatsapp करिएगा, मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।